हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी अपने इस यूट्यूब चैनल study stars में आपको मैथ्स, reasoning और छत्तीसगढ़ से संबंधित चीज़ों की जानकारी देता हूं। वैसे हम लोग देख रहे थे cg patwari 2017 का क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो आपको मैं बता दूं कि हम लोग मैथ्स और reasoning और छत्तीसगढ़ के जो संबंधित वीडियो है ये सारे डाले हुए हैं। आप चैनल में जाइए study stars, वहाँ आप प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं, जिसमें cgvyapam के क्वेश्चन, cg patwari की मैथ्स, सीजीपीएससी द्वारा पूछे गए प्रश्न, सीजीआरआई के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं cg patwari के जो क्वेश्चन सॉल्यूशन है उसको। तो आज हम लोग देखने वाले हैं cg patwari 2017 के पार्ट नौ। पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री में हम लोग हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर के क्वेश्चन देखे थे और पार्ट चार पार्ट में हमने मैथ्स के क्वेश्चन देखे थे। पार्ट एट में हमने reasoning के क्वेश्चन देखे थे जिसका पार्ट वन था और आज reasoning का पार्ट टू है। तो चलिए हम इसका क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन देखते हैं, reasoning का पार्ट टू cg patwari 2017 का। तो क्वेश्चन नंबर 76 तक हमने पिछले वीडियो में देख लिया था, आज हम क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 देखिए, यदि P भाग को दर्शाता है, Q गुणा को दर्शाता है, R प्लस को दर्शाता है और S माइनस को दर्शाता है, तो ये जो दिया हुआ है हमें उसको सॉल्व करना है, जहाँ पे P, Q, R, S को हमें भाग, गुणा, प्लस या माइनस से दर्शाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो अल्फ़ाबेट है उसके बराबर में हम लोग जो गणितीय चिन्ह है उसको लिख लेंगे, जिससे हमें क्वेश्चन बनाने में आसानी होगी और गलत नहीं होगा हमारा क्वेश्चन। तो इसी तरह देख लो, P के बराबर में हम लोग भाग लिख लिया, Q के बराबर में गुणा लिख लिया, R के बराबर में प्लस और S के बराबर में माइनस। अब इसको हम यहाँ पुट कर देते हैं, जहाँ Q है, Q की जगह गुणा है, ठीक है, Q यहाँ गुणा है बराबर में, तो P की जगह क्या है हमारा भाग है, और यहाँ पे आ जाता है R, R की जगह क्या है हमारा प्लस है और S की जगह माइनस। इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करेंगे तो हम लोग सबसे पहले बोर्ड मास रूल का अप्लाई करेंगे। बोर्ड मास रूल में हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, भाग करते हैं। तो क्या हो जाएगा, बारह बटे चार हो जाएगा। तो बारह बटे चार को पहले सॉल्व कर लेते हैं। तो बारह को हम चार से डिवाइड करते हैं तो तीन बार में चले जाएगा और अट्ठारह तीन कितना होता है, चौवन हो जाएगा। फिर हम लोग फाइव माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स है तो माइनस वन बचेगा यहाँ पे, ठीक है, अट्ठारह गुणा तीन चौवन और यहाँ पे माइनस वन, तो आगे हमारा तिरपन, जो कि ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। सरल क्वेश्चन था, समझ में आगे होगा आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 78, दिए हुए चित्रों में से वह चित्र चुनो जिससे निम्नलिखित अवयवों का समूह सही तरीके से चित्रित हो। तो देखिए इस क्वेश्चन में करना क्या है, जो हमें दिया है घर, ईंट और पुल, उसको वेन डायग्राम में दर्शाना है हमें। तो देखिए चार ऑप्शन दिए हमें वेन डायग्राम के, तो कैसे दर्शाते हैं हम देख लेते हैं। जैसे कि घर है, घर है तो घर क्या है, ईंट से बना होता है, और पुल भी क्या है, ईंट से बना होता है, लेकिन आधार कौन हो गया यहाँ पे, ईंट हो गया। तो ईंट है हमारा ये आधार, जो बड़ा वाला गोला है वो हमारा ईंट हो गया।
घर भी ईंट से बनता है, पुल भी ईंट से बनता है, लेकिन दोनों अलग अलग चीज है, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा एक घर हो जाएगा और एक पुल हो जाएगा। इसी में देखिए, अगर ये पुल की जगह हम कमरा ले लेते हैं, एक घर का कमरा होता है उसको ले लेते हैं, तो अगर इसको ले लेते हैं तो हमारा ऑप्शन ए हो जाता, क्योंकि पहला क्या होता हमारा ईंट हो जाता, उसके अंदर क्या होता घर आ जाता, उसके अंदर क्या आ जाता कमरा आ जाता, तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाता अगर यहाँ पे पुल की जगह कमरा होता तो। लेकिन यहाँ पे क्या दिया है हमें, पुल दिया है, तो ये क्या है, पुल और घर अलग अलग हो जाते हैं, तो इसलिए अलग अलग रहेंगे, लेकिन दोनों ईंट से बने हैं इसलिए यहाँ दोनों से जुड़ा हुआ रहेगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर 79, नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनो जो दिए गए हुए पैटर्न को पूर्ण करे। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन व्यापम में आता है तो बहुत ही सरल होता है, इसको आपको चित्र देख के ही समझ जाना है कि क्या क्वेश्चन में क्या हो रहा है। यहाँ देखिए हमें दिया है ये और इसके सामने यहाँ ब्लैंक्स दिया है और हमें बताना है कि कौन सा यहाँ पे आएगा। तो यहाँ देखिए इस दोनों को देखिए, दोनों क्या है सेम डायरेक्शन में है, एक ही दिशा में है, एक ही पोजीशन में है, तो ये भी सेम होगा, ऐसा सेम सामने यहाँ भी आना चाहिए, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, एक ही दिशा में है क्योंकि। बहुत ही सरल था, आपको समझ में आ गया होगा। जब दोनों ये है तो सेम इसका भी यहाँ आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी में। क्वेश्चन नंबर 80, समीर उत्तर की तरफ 20 मीटर चलता है, उसके बाद में दाईं तरफ मुड़कर 30 मीटर चलता है, उसके बाद पुनः दाईं ओर मुड़कर 35 मीटर चलता है, अब वह बाईं तरफ मुड़कर 15 मीटर चलता है, पुनः बाईं तरफ मुड़कर 15 मीटर चलता है। बताइए उसकी मूल स्थिति से कितनी दूरी पर और किस दिशा की ओर अब वो स्थित है। ठीक है, मूल स्थिति से कितनी दूरी और किस दिशा में और स्थित है पूछ रहे हैं। हमें करना क्या है, सिर्फ क्वेश्चन जैसा बोल रहा है वैसे ही काम करना है हमें। दिशा का ज्ञान आपको होगा, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पश्चिम है और ये पूरब है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सेंटर से स्टार्ट करते हैं। समीर उत्तर की तरफ 20 मीटर चलता है तो उत्तर चला देते हैं हम इसको 20 मीटर, सेंटर से 20 मीटर, यहाँ उत्तर। उसके बाद क्या बोला है देखिए यहाँ पे, उसके बाद वो दाईं तरफ मुड़कर 30 मीटर चलता है, तो यहाँ पहुंचा 20 मीटर, उसके बाद दाईं तरफ मुड़ेगा तो इस साइड हो जाएगा, यहाँ आ गया 30 मीटर चलकर वो। फिर बोला है पुनः दाईं ओर मुड़कर 35 मीटर चलता है, ठीक है, अगर 35 मीटर चलेगा तो पुनः फिर दाईं ओर मुड़ेगा तो नीचे आ जाएगा, ये यहाँ तक आ जाएगा, क्योंकि 20 यहाँ तक होगा और यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। अब वो बाईं तरफ मुड़कर 15 मीटर चलता है, तो बाईं तरफ कौन सा हो जाएगा, अगर नीचे तरफ जा रहा है तो बाईं तरफ इस तरफ हो जाएगा, तो 15 मीटर चल दिया यहाँ तक। अब यहाँ आ गया, पुनः बाईं तरफ मुड़ मुड़कर 15 मीटर चलता है, तो फिर क्या हो जाएगा, फिर बाईं मुड़ेगा तो ऊपर की साइड आ जाएगा और यहाँ पहुंच जाएगा, तो यहाँ 15 मीटर चला। अब बताइए उसकी स्थिति मूल स्थिति से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ मूल स्थिति था, वहां से कितनी दूरी हो जा रही है, जब यहाँ से यहाँ तक 30 है तो यहाँ भी 30 हो गए, यहाँ तक की दूरी, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक 15 है तो यहाँ से यहाँ तक 15 होगा, मतलब 30 प्लस 15 कितना हो जाएगा, 45 मीटर हो जाएगा। तो कितने दूरी में है वो, 45 मीटर में। और कहाँ पे है वो, तो अपनी मूल स्थिति के पूर्व दिशा में है, ये पूर्व दिशा हो गई यहाँ पे।
45 मीटर पूर्व दिशा। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन व्यापम हमेशा पूछता है, तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे सॉल्व होता है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 81, निम्नलिखित संख्या श्रेणी से अगला पद ज्ञात करो। तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन दिया था, सात, बारह, अट्ठाईस और बावन, फिर क्वेश्चन मार्क है। तो इसमें आपको देखना है कि कौन सा लॉजिक लग रहा है, अगला पद क्या आएगा। तो इसका लॉजिक मैंने बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ से। देखिए पहले क्या हो रहा है, सात कैसे आ रहा है, हम दो का स्क्वायर कर रहे हैं, दो का जैसे वर्ग करिए तो हो जाएगा चार प्लस तीन कर दिए तो आ जाता है सात, ठीक है। फिर हम क्या कर रहे हैं, तीन का स्क्वायर कर दे रहे हैं और तीन का स्क्वायर करके प्लस तीन तो नौ प्लस सात आ गया बारह। अब हम पाँच का स्क्वायर कर रहे हैं, उसी प्रकार सात का स्क्वायर और ग्यारह की स्क्वायर, तो जो तीन दो तीन पाँच सात ग्यारह क्या है, प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या है। तो इसका हम स्क्वायर करते जा रहे हैं, प्लस तीन करते जा रहे हैं, तो हमें ये आते जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे पाँच के स्क्वायर करें तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस प्लस तीन अट्ठाईस आ जा रहा है। सात के स्क्वायर करें तो प्लस तीन कर देते हैं, उनचास प्लस तीन बावन आ जा रहा है। फिर ग्यारह के स्क्वायर प्लस तीन तो एक सौ इक्कीस प्लस तीन एक सौ चौबीस आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी एक सौ चौबीस। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कैसे कर रहे हैं इस क्वेश्चन में हम लोग। चलिए आगे देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित चित्र का अध्ययन करते हुए प्रश्न का उत्तर दीजिए, जहां आयत चित्रकार को दर्शाता है, वृत्त खिलाड़ी को दर्शाता है एवं त्रिभुज चिकित्सक को दर्शाता है। तो सेम क्वेश्चन इसी तरह का हम लोगों ने पहले वीडियो में देखा था, तो इसमें भी देख लेते हैं। तो मैंने बताया था अगर इस तरह का क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप जो दिया है उसको चित्र के साथ लिख लीजिए। जैसे आयत है तो आयत बना लीजिए और उसको बता दिए कि चित्रकार है, वृत्त है तो वृत्त बना के खिलाड़ी बता दीजिए, त्रिभुज है तो त्रिभुज बना के चिकित्सक या डॉक्टर बता दीजिए। क्योंकि यहाँ पे क्या बोला है, कितने डॉक्टर है जो ना ही खिलाड़ी है और ना ही चित्रकार है। तो यहाँ पे डॉक्टर शब्द का उपयोग किया है तो चिकित्सक को हम लोग डॉक्टर लिख लिए यहाँ पे। चलिए तो देखिए आपने बना लिया, इसके बाद आपको सरल जाएगा ये। यहाँ पे बताना क्या है आपको, डॉक्टर है, सिर्फ डॉक्टर बताना है हमें, बाकी जो ना ही खिलाड़ी है और ना ही चित्रकार है बोला है, तो हमें सिर्फ डॉक्टर बताना है, बाकी जो ना ही खिलाड़ी है ना ही चित्रकार बताना है। तो देखते हैं हम इसको, देखिए यहाँ में हमें सिर्फ त्रिभुज को बताना है, तो त्रिभुज में सिर्फ क्या है, सत्ताईस है, तो हमें वृत्त नहीं लाना है और आयत नहीं लाना है, तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर सत्ताईस है, ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। इसमें ना तो खिलाड़ी है और ना ही चित्रकार है। सरल क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं अब इसी में क्वेश्चन नंबर 83 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित श्रेणी में विलुप्त पद के लिए सही विकल्प चुनिए। तो ये जो क्वेश्चन था इसको व्यापम ने विलोपित कर दिया था। क्यों विलोपित कर दिया था? क्योंकि इसका जो आंसर है ऑप्शन में आपको नहीं मिलेगा। फिर भी हम लोग चलिए देख लेते हैं कैसे ये सॉल्व होता, अगर ये सॉल्व होता तो।
जैसे कि यहाँ देखिए थ्री एफ़ दिया हुआ है, फिर दिया है सिक्स जी, फिर इलेवन आई दिया है, फिर एटीन एल, तो नेक्स्ट क्या होगा? तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए थ्री और एफ दिया है तो एफ को हम लोग संख्या में लिख लेते हैं। तो संख्या में इसका मान कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। जैसे ए बराबर एक, बी बराबर दो, सी बराबर तीन, डी बराबर चार और ई बराबर पाँच, तो एफ बराबर छः हो जाएगा। तो हम लोग देखिए इसी प्रकार जी बराबर सात हो जाएगा, आई बराबर नाइन हो जाएगा और एल बराबर ट्वेल्व हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं जो थ्री और सिक्स है दोनों के बीच अंतर तीन है, फिर यहाँ पे सिक्स और सेवन के बीच अंतर एक है, ग्यारह और नौ के बीच अंतर दो है और अट्ठारह और बारह के बीच अंतर छः है। तो वो क्या है, एक असामान्य अंतर है। असमान अंतर है तो ये यहाँ से कोई टिक नहीं, नहीं कर रहा है, ना तो कोई लॉजिक नहीं कर रहा है, कैसे सॉल्व होगा। ऊपर देखते हैं हम लोग, तीन के बाद यहाँ देखते हैं छः है, छः के बाद यहाँ ग्यारह है, ग्यारह के बाद यहाँ अट्ठारह है, ठीक है। तो यहाँ कैसे सॉल्व होगा ये देख सकते हैं हम लोग, तीन पाँच सात, फिर सात के बाद ग्यारह ले लेते हैं हम लोग तो आ जाता है उनतीस। तो ये हमारा क्या है, प्राइम नंबर में चल रहा है, तीन पाँच सात ग्यारह, ठीक है। प्राइम नंबर में यहाँ पे उनतीस आ जाना चाहिए। लेकिन दूसरा कंफ्यूजन ये है, अगर ये विषम संख्या तीन है, पाँच भी विषम संख्या है, सात भी विषम संख्या है और यहाँ पे नौ हो जाता विषम संख्या तो यहाँ सत्ताईस आ जाता। तो यहाँ देखिए ऑप्शन में उनतीस भी है, सत्ताईस भी है, यहाँ का तो हम फिक्स नहीं कर पा रहे हैं। फिर यहाँ पे देखिए इधर का जो है, जो दूसरा अंक है हमारा, जैसे एफ है, जी है, आई है, एल है, इसका भी अंतर अलग अलग है, तो यहाँ भी फिक्स नहीं हो पा रहा है, मतलब दोनों तरफ से कंफ्यूजन है यहाँ पे। इसलिए इसका आंसर व्यापम ने क्या कर दिया, विलोपित कर दिया, इस क्वेश्चन के विलोपित कर दिया। इसलिए चलिए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। आपको सिर्फ यही समझाना था कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 84। इसमें हम लोग देखते हैं अक्षरों के चार समूह नीचे दिए गए हैं, जिनमें से तीन किसी एक प्रकार से समान हैं, परंतु एक समूह अलग है। अलग समूह को चुनो बोल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जो दिया है अक्षर के समूह, उसको देखना है हमें। तो यहाँ देखिए A L M Z, A L M Z लिख लिए, वैसे ही B T U Y, B T U Y लिख लिए, फिर C P Q X, C P Q X लिख लिए, D E F Y, D E F Y लिख लिए। देखिए इसमें बहुत ही अच्छा लॉजिक लगा हुआ है, इस लॉजिक को आपको समझना है। जैसे कि देखिए ए बी सी डी हो जा रहा है, यहाँ पे लाइन से ए बी सी डी हो जा रहा है। फिर यहाँ देखिए जेड वाई एक्स तक आ रहा है, लेकिन वाई यहाँ गलत हो जा रहा है, यहाँ डब्ल्यू आना था, यहाँ देखिए डब्ल्यू आना था, जेड वाई एक्स मतलब यहाँ डब्ल्यू एक्स वाई जेड होना था, लेकिन वाई यहाँ पे गलत हो जा रहा है। तो इसका आंसर क्या ले लिया, option D, D E F Y. यहाँ देखिए एल के बाद एम आता है, सही है, टी के बाद यू आता है, सही है, पी के बाद क्यू सही है, ई के बाद एफ आता है, ए भी सही है। यहाँ सिर्फ यहाँ गलत हो रहा है डब्ल्यू के कारण, यहाँ डब्ल्यू आएगा तो आंसर सही हो जाता है ये भी। तो यहाँ ऑप्शन डी हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसी में निम्नलिखित चित्र में रिक्त संख्या ज्ञात करो। तो इसमें देखते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पे चित्र दिया हुआ है, इसमें निम्न यहाँ पे रिक्त संख्या ज्ञात करना है हमें। यहाँ दिया है ग्यारह तीन, फिर यहाँ उनचास दिया है, पाँच उन्नीस, यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया है, सात तेरह, यहाँ सौ दिया है। तो इसका हम लॉजिक देखते हैं क्या लगा था इसमें। जैसे हम क्या करते हैं, ग्यारह और तीन को ऐड कर देते हैं, ग्यारह और तीन कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। इस चौदह का हम लोग आधा कर देंगे तो सात आ जाएगा, और सात का हम वर्ग कर देंगे तो उनचास आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ उनचास दिया है। उसी प्रकार हम क्या करेंगे, पाँच और उन्नीस को करते हैं, पाँच और उन्नीस को जोड़ दिए, पाँच उन्नीस का जोड़ के हम कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, चौबीस का आधा किए बारह हो जाएगा, बारह का वर्ग कर दिए तो एक सौ चौवालीस आ जाएगा। यहाँ पे एक सौ चौवालीस आएगा तो ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। फिर भी हम लोग क्या करते हैं, हम लोग तीसरा भी चेक कर लेते हैं। सात और तेरह को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, बीस का आधा करें तो दस आएगा, दस का हम वर्ग कर दें तो यहाँ पे सौ आ जाएगा, हमारा यहाँ सौ आ गया और यहाँ क्या आ जाएगा एक सौ चौवालीस, तो ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा आपको क्या क्या करना है, पहले जोड़ना है, फिर उसका आधा करना है, फिर स्क्वायर करना है, फिर जो आएगा वो हमारा आंसर रहेगा। reasoning का क्वेश्चन यही तक था, तो यहीं तक ये समाप्त हो जाता है reasoning का क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो रहेगा सामान्य अध्ययन का रहेगा, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और इस वीडियो में मैंने जो क्वेश्चन बताए हैं, अगर आपको लाइक कर लीजिए, और अगर आपका कोई फ्रेंड जो cg patwari की तैयारी कर रहा हो उनको आप शेयर कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैथ्स, reasoning और छत्तीस।